जब आप इक्विटी इन्वेस्टमेंट्स करते हैं दोस्तों, तो क्या आपको इसका आइडिया रहता है कि एग्जैक्टली क्या एलोकेशन आपको फॉलो करनी चाहिए? या जब आप किसी इंस्ट्रूमेंट में इन्वेस्ट करते हैं तो वो इंस्ट्रूमेंट आपके पैसों को कितने सालों में डबल करके देगा, क्या आपको इसका आइडिया रहता है? या जब आप एक कार खरीदने का प्लान करते हैं तो हम अक्सर नॉर्मली पहले फीचर्स देखते हैं, राइट, क्या परफॉर्मेंस है गाड़ी की वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें देखते हैं। बट then क्या आपको एक चीज़ मालूम है, आपको गाड़ी सिलेक्ट करने से पहले आपको अपना पहले बजट डिसाइड करना पड़ता है। तो ये बजट डिसाइड करने का आपको फॉर्मूला मालूम है? सो, दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं Dhiraj Hegde इन्वेस्टमेंट एकेडमी की तरफ से आपसे शेयर करने वाला हूं 10 ऐसे फाइनेंशियल थंब रूल्स जो आपको काफ़ी सारे कॉम्प्लिकेशंस को अनकॉम्प्लिकेट करने में मदद करेंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारे वीडियो के साथ। बस वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए तो SCBRIBE करना ना भूलें, right. Thank you so much. Let's start with our today's video. तो पहला थंब रूल है दोस्तों, थंब रूल ऑफ 72। यस, ये थंब रूल से आप पता लगा सकते हैं कि आपके इन्वेस्टमेंट्स, जो भी आपने इंस्ट्रूमेंट में इन्वेस्टमेंट की है, वो आपके इन्वेस्टमेंट को कितने सालों में डबल करके देगा। सो, उदाहरण के तौर पर मान के चलते आपने एक एफडी में इन्वेस्टमेंट किया है, अब 1 लाख रुपए आपने डाला है, अब 1 लाख 2 लाख तक ओके पहुंचने के लिए कितना समय लेगा? हम्म, तो यहाँ पर पहले तो हमें हाँ, इंटरेस्ट रेट कितना वो एफडी दे रहा है ये जानना ज़रूरी है। तो मान के चलते हैं यहाँ पर 5.5% आपकी एफडी इंटरेस्ट दे रही है। तो 5.5% अगर आपका एफडी ग्रो हो रहा है ना, हम्म, तो आपको मालूम है डबल होने के लिए कितना वक्त जाएगा? क्या करना है मैं बता रहा हूँ। सिंपली आप 72 डिवाइडेड बाय 5.5 कीजिए, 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 देखिए आपको क्या जवाब आएगा, 13.09 आया जवाब? यस। तो मतलब 13 साल, 13 साल से भी ज़्यादा इनफैक्ट आपका एफडी लेगा आपके इन्वेस्टमेंट को, 1 लाख रुपए के इन्वेस्टमेंट को 2 लाख बनाने में। So that's how you calculate through the help of, um, you know thumb rule of 72, which will help you know कि कितने सालों में आपके इन्वेस्टमेंट, आपकी जो भी इन्वेस्टमेंट है वो डबल हो सकती है। तो ये था पहला रूल। सखी सैया तो खूब ही कमात है, महंगाई डायन खाए जात है। महंगाई डायन, इन्फ्लेशन, राइट। आपको मालूम है इन्फ्लेशन आपके परचेसिंग पावर को कितनी डीपली इम्पैक्ट कर सकता है?
दोस्तों, अगर हम एक एजम्पशन रखें यहाँ पे, जो कि मेरा सेकेंड थंब रूल है, the thumb rule of 70, this thumb rule will help you understand कि कैसे आपके पैसों की वैल्यू कितने सालों में हाफ हो जाएगी। यस, मतलब 100 रुपये आज अगर आपके जेब में है, अगर वो जेब में ही पड़ा रहा तो 10 साल में आप देखोगे, अगर 7% की इन्फ्लेशन है ना, तो 10 साल में आपके 100 रुपये की वैल्यू हो जाएगी 50 rupees. Yes, half. So that's how it works, rule of 70। Simply what you will have to do, आप, अ, 70 को डिवाइड कीजिएगा जो भी इन्फ्लेशन रेट है, राइट। तो अभी अगर मैं एज्यूम करूँ इन्फ्लेशन रेट 7% का है, तो 70 divided by 7 is equal to 10। So 10 is what, 10 years. That means आपके पैसे की वैल्यू 10 साल में हाफ हो जाएगी, राइट। तो इस तरीके से आप पता लगा सकते हो कि आपकी परचेसिंग पावर कैसे डिमिनिश हो रही है और कितने सालों में उसका वैल्यू आधा हो जाएगा through help of, hmm, thumb rule of 70। तीसरा थंब रूल है दोस्तों, thumb rule of 100 minus your age. ये ओके थंब रूल के द्वारा आप ये पता लगा सकते हैं कि एग्जैक्टली आपको इक्विटीज़ में कितनी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, क्या एलोकेशन फॉलो करनी चाहिए। सो मान के चलते हैं आपकी उम्र 35 है, so 100 minus 35 is equal to 65. Now 65 is your allocation, 65%. Now that, that's how you know you can come to a conclusion कि कितनी इक्विटी इन्वेस्टमेंट्स आपको करनी चाहिए, राइट। तो 100 रुपये अगर आप मान के चलते 1000 रुपये बचा रहे हो महीना, तो 1000 रुपये में 650 रुपये आपका इक्विटी इन्वेस्टमेंट रहना चाहिए, बाकी का 35 रुपये आप डेट में लगाइए, राइट, सेफ में लगाइए, बट 65% आपका इक्विटी में जाना चाहिए। अगर आज का, आज के हिसाब से हम देखें ना, ये थोड़ा सा वैलिड या रेलेवेंट नहीं हो है। और उसके पीछे का कारण ये है कि अगर आप लॉन्ग टर्म में, मतलब अगर जैसे कि अभी हमारे उदाहरण है 35 साल अगर किसी की है और वो, अ, 55, अ, उम्र तक, अपने 55 उम्र तक इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, मतलब उनके हाथ में अभी 20 साल है, तो 20 साल के लिए 65% equity allocation will not really help, you know, उनको थोड़ा सा ज़्यादा रखना चाहिए। तो ये काफ़ी कस्टमाइज्ड you know रहता है जब भी आप इक्विटी प्लानिंग करते हैं ना, काफ़ी कस्टमाइज्ड रहता है ये। बट then एक जनरल तरीके से हम देखें, इस तरीके से कैलकुलेट करते हैं, इसको आप थोड़ा और इम्प्रोवाइज़ कर सकते हैं। कैसे मैं बताता हूँ। 100 की जगह है ना 120, 130 कंसिडर करके अपने एज को माइनस कीजिएगा तो आपको एग्जैक्ट इक्विटी एलोकेशन मिल जाएगा। Thumb rule number 4, this is my favourite, thumb rule of 24 and 10। अगर आप गाड़ी खरीदने का सोच रहे हैं, हम्म, तो पहले आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए मालूम है?
आपको कौन सी गाड़ी, क्या फीचर, कौन सी कलर, ये सब सिलेक्ट करने से पहले आपको सिलेक्ट करनी चाहिए। आपको पहले डिसाइड करना चाहिए कि आप कितने की गाड़ी अफोर्ड कर सकते हैं, आपकी परचेसिंग पावर क्या है। कभी सोचा है इसके हिसाब से, इस डायरेक्शन से कभी सोचा है? देखिए नॉर्मली आजकल क्या हो रहा है मैं बताता हूँ। बैंक, ओके, अगर आप किसी बैंक में अकाउंट मेंटेन कर रहे हैं तो आपके इनकम के हिसाब से मान के चलते आप एक लाख रुपए महीना कमा रहे हो, तो उसके हिसाब से बैंक आपको आठ लाख तक का लोन दे देगा, बहुत कंफर्टेबली इजीली दे देगा। और आपको, आपके पास तो दो लाख रुपए पड़े थे अकाउंट में, तो आपको लगा यार आठ लाख तो लोन मिल रहा है, दो लाख रुपए मैं जोड़ सकता हूँ, दस लाख रुपए की एसयूवी ले लेता हूँ, चलो, राइट। इस तरीके से लोग <laughs> डिसीजन लेते हैं आजकल गाड़ी खरीदने के ऊपर। बट then आपको इस तरीके से नहीं फंक्शन करना चाहिए। गाड़ी खरीदने से पहले गाड़ी का बजट बनाना ज़रूरी है कि आप कितने की गाड़ी बेसिकली खरीद सकते हो as per your income. So यहाँ पर जो एग्जांपल हमने कंसिडर किया है वन लाख रुपीज़, पहला, okay, the rule of twenty four and ten, how it works. Now what is ten in this twenty four and ten? ten is the maximum you know expense that you can do on a monthly basis towards your vehicle. तो लेट्स से एक लाख रुपए महीने की तनख्वाह में टेन परसेंट मतलब दस हज़ार रुपये बाजू में करो। अब ये दस हज़ार रुपये में क्या स्पेंड करोगे? मान के चलो दो हज़ार रुपये फ्यूल में लगा रहे हो और आठ हज़ार रुपये आप ई एम आई की तरफ एज अ बजट सेट कर रहे हो। तो आठ हज़ार रुपये अगर आप ई एम आई रख रहे हो ना गाड़ी के पीछे, और अम, जो मैंने ये थंब रूल बताया आपको ट्वेंटी फोर एंड टेन, इसमें जो फोर है ना, फोर क्या है मालूम है? फोर है अम, जो ऑटो लोन लेंगे आप उसका टेन्योर। यस, चार साल का ही लोन रहना चाहिए आपका। तो चार साल का अगर आप लोन लेते हो और आठ हज़ार तक की ई एम आई की बजट रख रहे हो ना, तो आपका ज़्यादा से ज़्यादा सवा तीन लाख रुपए का लोन बनता है, assuming eight point five percent auto loan rate अगर बैंक चार्ज कर रही है आपको। तो साढ़े आठ परसेंट से अगर आप चार साल के लिए आठ हज़ार रुपये की ई एम आई भरते हो तो सवा तीन लाख रुपए तक का आपका लोन बनता है, राइट। अब सवा तीन lakh is, if you calculate, it is just eighty percent of your car's value. तो मतलब हंड्रेड परसेंट कितना हुआ? Close to four lakh five thousand rupees. Yes, four lakh five thousand is what you can maximum spend, because जो मैंने अभी थंब रूल बताया ट्वेंटी फोर एंड टेन, इसमें जो ट्वेंटी है, twenty stands for twenty percent down payment. तो बीस परसेंट डाउन पेमेंट अगर आप करते हैं तो हमारे एग्जाम्पल के हिसाब से अगर हम देखें तो एटी थाउजेंड रुपीज़ कुछ होता है। मतलब एटी थाउजेंड आप, आपको डाउन पेमेंट करना चाहिए, चार साल की लोन लेनी चाहिए जिसमें आठ हज़ार की ई एम आई बजट आपको रखनी है, ओके। एंड चार साल में आपका लोन क्लियर हो जाएगा और उसके हिसाब से अगर हम देखें आपका गाड़ी का बजट बनता है चार लाख पाँच हज़ार रुपये। यस, मतलब बारह लाख रुपए कमाने वाले व्यक्ति को चार लाख से ज़्यादा की गाड़ी खरीदनी ही नहीं चाहिए।
तो ये देखो, अगर आप थंब रूल फॉलो करो ना, ज़बरदस्त पैसा बचाओगे। हाँ, मैं जानता हूँ चार लाख रुपए में ऑप्शंस बहुत कम रहेंगे आपके पास एक गाड़ी खरीदने के पॉइंट ऑफ व्यू से, बट then come on, अगर बड़ी गाड़ी लेनी है तो इनकम भी बढ़ाना पड़ेगा। There is no other way out but to actually increase your income, because if you, you know emotional होकर, सेंटिमेंट्स, uh, uh, सेंटिमेंटल होकर डिसीजन ले लेते हो, बड़ी गाड़ी ले लेते हो ना, अब भी प्रॉब्लम नहीं होगा, आगे होगा। बैंक तो देगा, बैंक का तो काम ही हो, तो उसका बिजनेस है बड़ा लोन बेचने का, बट then आपको ये समझना है कि वो आपके फ़ायदे में है या नहीं, राइट। सो ये ट्वेंटी फोर टेन का रूल याद रखिएगा, ध्यान में रखिएगा before buying a car. Thumb rule number five is, uh, rule of four percent. ये हम इस्तेमाल करते हैं जब किसी को ये पता लगाना, लगाना रहता है कि उनके रिटायरमेंट किटी से उनको बेसिकली कितना विड्रॉ करना चाहिए। एज्यूमिंग किसी के पास एक करोड़ रुपए है, अब वो रिटायर हो चुके हैं, अब हर साल कितना पैसा विड्रॉ करे जिससे प्रिंसिपल भी इंटैक्ट रहे। यस, बहुत सारे लोग अपने रिटायरमेंट में इस तरीके से प्लानिंग करना चाहते हैं कि वो सिर्फ इंटरेस्ट में ही जीना चाहते हैं, प्रिंसिपल वो अपने बाद वालों को गिफ्ट करना चाहिए चाहते हैं। ये एक्चुअली फिलॉसफी के मैं अगेंस्ट हूँ, बट मान के चलते अगर कोई ऐसे व्यक्ति है तो उनको क्या करना चाहिए मालूम है, जिससे उनका प्रिंसिपल भी इंटैक्ट रहे और उनको फिक्स्ड पैसे भी आते रहे। उनको सिंपली एक करोड़ रुपए कॉर्पस से चार परसेंट की विड्रॉल करनी चाहिए। मतलब पहले साल में उन्होंने चार लाख रुपए विड्रॉ किया एक करोड़ रुपए में, अब दूसरे साल जो नाइन्टी सिक्स लाख बचा है ना आउटस्टैंडिंग, उसका चार परसेंट है। <coughs> तो इस तरीके से अगर वो एक पर्टिकुलर बीस पच्चीस साल तक विड्रॉल करता है ना, और एज्यूम कर रहे हैं यहाँ पर कि जो प्लान में उन्होंने इन्वेस्टमेंट किए वो एक करोड़ रुपए की, वहाँ पे उनको पाँच से छः परसेंट की इंटरेस्ट आ रही है। तो इस तरीके से अगर वो कंसिस्टेंटली विड्रॉल करते रहेंगे तो उनका प्रिंसिपल आगे, ओके, फोर परसेंट से विड्रॉल करते हैं तो उनका प्रिंसिपल इंटैक्ट रहता है। बट then ये जो थंब रूल है ना, ये इतना एक्यूरेट नहीं है, रेलेवेंट नहीं है, because अभी के समय में हम देखें तो देखिए, इन्वेस्टमेंट अगर हम करते हैं, किटी जो भी रिटायरमेंट की रहती है, जहाँ भी इन्वेस्ट करते हैं, तो वो रेट फिक्स नहीं रहती है, पहली बात। दूसरी चीज़, लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ रही है, राइट, एंड तीसरी चीज़, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, तो रियल रेट ऑफ रिटर्न काफ़ी कम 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 हो रहा है, राइट। तो इस केस में अगर हम देखें तो फोर परसेंट एकदम एक्यूरेट नहीं है। बहुत सारे एक्सपर्ट्स का मानना है कि तीन परसेंट तो एटलीस्ट उसको तीन परसेंट करना पड़ेगा, चार परसेंट से, मतलब चार लाख की जगह तीन लाख विड्रॉ करना पड़ेगा। तो मतलब एकदम कम से कम विड्रॉल करेंगे तब जाके लॉन्ग टर्म में आप देखोगे कि आपका प्रिंसिपल इंटैक्ट है। Number six is the ten percent saving rule. आज अगर आप अपने रिटायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इन्वेस्टमेंट्स करने, करना चाहते हैं ना, तो एक टेन परसेंट, बेसिक, ओके, अपने हाउस होल्ड इनकम का, ग्रॉस हाउस होल्ड इनकम का आप सेव कर सकते हैं अपने रिटायरमेंट के लिए। बट इसमें, uh, मेरा इसमें कुछ एक एडिशनल ओपिनियन है कि अगर आप दस परसेंट बचाते हैं ना, तो आप ऐसा कंसिडर कीजिए कि आप अपने रिटायरमेंट में मात्र बेसिक एक्सपेंसेस को फुलफिल कर पाएंगे।
रिटायरमेंट की कैटेगरी है ना, मैंने तीन बनाई है। एक है बेसिक, एक है कंफर्टेबल और तीसरा है लग्जरी। तो अगर आप बेसिक टू बेसिक एक्सपेंसेस ही सिर्फ फॉलो करना चाहते हैं रिटायरमेंट में, एक बहुत ही मीडियोकर लाइफ जीना चाहते हैं, तो 10% बचाएंगे अपने इनकम का आज तो भी काफ़ी रहेगा आने वाले 15-20 सालों के लिए, एज्यूमिंग कि अगर आपका रिटायरमेंट अभी 20 साल दूर है तो। और अगर आप कंफर्टेबल चाहते हैं तो आप 10% की जगह फिर 15% सेव कीजिए, राइट। और अगर आप लग्जरी चाहते हैं, राइट, एक लग्जरियस रिटायरमेंट, तो आप 20% बचाइए। तो 20% बचाने से आपके पास एडिशनल सेविंग्स बन जाएगी, जिसके थ्रू फिर आप you know वो सारे स्पेंड्स भी कर सकते हैं जो रिटायरमेंट के बाद आपने सोचा था कि भाई मैं वेकेशंस करूँगा, मैं बहुत अच्छी लाइफस्टाइल रखूँगा, मैं एक शॉफर ड्रिवन कार में घूमूंगा। तो ये सारे अगर ड्रीम्स आपको फुलफिल करना है तो आपको आज 20% तो अपने इनकम का सेव करना ही पड़ेगा। और अगर एकदम मीडियोकर रिटायरमेंट चाहते हैं तो 10% भी काफ़ी है। Number seven is rule of three months of expense fund. दोस्तों, अनसर्टेन वक्त में हम्म, हर महीने के एक्सपेंसेस को चलाने के लिए सभी के पास एक कंटिजेंसी फंड होना बहुत ज़रूरी है। अब अनसर्टेन टाइम कभी भी आता है, वो तो दरवाज़ा खटखटा के आएगा नहीं कि मैं आ रहा हूँ कहेगा, वो कभी भी आ जाएगा। तो उस टाइम पे आपको कुछ ब्रीदिंग स्पेस you know आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। मान के चलते हैं अभी जैसे कि कोविड के क्राइसिस में बहुत लोगों ने अपनी जॉब गंवा दी, तो अब कोविड क्राइसिस तो अभी तक टला नहीं, ये तो चालू ही है। बट अगर हम देखें एक साल से भी ज़्यादा का वक्त बीत गया है और बहुत सारे लोग आज भी अनएम्प्लॉयड ही है और अपने इन्वेस्टमेंट्स जो उन्होंने सेविंग्स की थी उस पर वो जी रहे हैं। बट then दोस्तों, इन्वेस्टमेंट्स में अगर आप आज जी रहे हो जो आपने फ्यूचर के लिए किया था, तो आप जस्ट इमेजिन कीजिए कि फ्यूचर का फिर क्या होगा अगर आज वो पैसे आप कंज्यूम करोगे। तो इस वजह से एक कंटिजेंसी फंड अपने ट्वेल्व मंथ्स के एक्सपेंसेस को या अपने सिक्स मंथ्स के एक्सपेंसेस को अपनी इंडस्ट्री के हिसाब से, मतलब आप जो इंडस्ट्री में आज हो वो इंडस्ट्री में अगर जॉब लॉस हो जाए तो दूसरा जॉब ओके आपको ज्वाइन करने के लिए कितना वक्त जाएगा, उसके हिसाब से आपको आपकी कंटिजेंसी प्लानिंग करनी चाहिए। बट then इसको एकदम टोटली आप सेपरेट रखिए, इसको अपने बाकी सारे गोल्स के साथ मिक्स मिक्स मत कीजिए, because जैसे कि मैंने कहा अगर आपने बच्चों की पढ़ाई के लिए या रिटायरमेंट के लिए सेविंग्स किया तो वो सेविंग्स तोड़कर आपको अपने कंटिजेंसी या शॉर्ट टर्म एक्सपेंसेस को मैनेज नहीं करना चाहिए। आपको उसके लिए एक डेडिकेटेड कंटिजेंसी फंड बनाना चाहिए। So that's what the rule is all about कि आप थ्री मंथ्स टू सिक्स मंथ्स तक का एक कंटिजेंसी फंड, ओके, एक एक्सपेंस फंड बना के रखिएगा। Number eight is two times home loan and twenty percent down payment rule. अगर आपको एक घर खरीदना है तो पहले तो आप ये चेक कीजिए कि आप 20% डाउन पेमेंट भर सकते हैं या नहीं, राइट। अगर एक करोड़ रुपए की घर है तो आपको 20% के हिसाब से मतलब 20 लाख रुपए का डाउन पेमेंट करना पड़ेगा, बाकी का 80 लाख आपको फिर लोन लेना पड़ेगा। But then always guys remember this thing, जब भी आप, जब कभी भी आप लोन प्लान करो ना, एक बेसिक थंब रूल हमेशा याद रखिए, आपको अपने इनकम का टू एक्स तक का ही मैक्सिमम लोन लेना चाहिए। तो मतलब अगर आपकी आमदनी 25 लाख रुपए सालाना है तो 50 लाख तक का ही आपको लोन के लिए अप्लाई करना चाहिए और उसके ऊपर अगर हम देखें तो 20% तक का मैक्सिमम आपको डाउन पेमेंट करना चाहिए। तो जो अमाउंट इसके बाद आप you know figure out कर पाते हैं वही आपका आइडियल हाउस का बजट है। इसके आगे अगर आप स्पेंड कर रहे हैं so that means you can not afford that house. Yes, you can not afford that house. So this thumb rule helps you to understand your affordability as far as buying a house is concerned. Number 9 is pay the high interest rate loan first. दोस्तों, अगर आप मल्टीपल लोन्स आज आप सर्व कर रहे हैं और अगर आप प्री पेमेंट का जब भी सोचो तो आपको पहले फोकस में जो सबसे हाईएस्ट, सबसे एक्सपेंसिव लोन है ना, हम्म, उसको पहले आपको प्रीपे करने का टारगेट सेट करना चाहिए। तो मान के चलते हैं अगर एक मैं ऑर्डर बताऊं तो पहला आता है क्रेडिट कार्ड लोन, उसके बाद आता है ओवरड्राफ्ट लोन, उसके बाद आता है पर्सनल लोन, उसके बाद आता है ऑटो लोन, एंड फिर बाद में लास्ट में आप होम लोन को प्रीपे कर सकते हैं। बट then आप पहले तो ये ऑर्डर, अ, फॉलो कीजिएगा कि इसके हिसाब से ही आपको आपकी प्री पेमेंट प्लान करनी चाहिए। Last but not the least, thumb rule number 10, uh, is your education loan should not exceed your expected first year salary. So दोस्तों, अगर आपने एक एजुकेशन या अगर आप एक एजुकेशन लोन लेने का सोच रहे हैं, राइट, तो एजुकेशन को कंप्लीट करने के बाद, कोर्स को कंप्लीट करने के बाद जो आपकी पहली सैलरी आप ड्रॉ करोगे, जो कि एक एक्सपेक्टेड रेंज रहेगी, राइट, um, प्लेसमेंट्स के हिसाब से, तो आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि आप एजुकेशन लोन सिर्फ उतने तक का ही लेंगे जितना आपका पहले साल का एक्सपेक्टेड सैलरी रहेगा। तो मान के चलते आप प्लेसमेंट एक्सपेक्ट कर रहे हो in the range of, in a salary range of 8 to 10 lakh rupees, कि ये रेंज में आपकी, अ, फर्स्ट ईयर सैलरी रह सकती है, तो आपका एजुकेशन लोन भी उतने ही अमाउंट का होना चाहिए, 8 टू 10 लैक्स तक का, सो that फिर आपको आगे उसको पे करना बहुत ईजी होगा considering your other responsibilities as well. उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो यूजफुल लगा होगा, पसंद आया होगा। मुझे डेफिनेटली कमेंट में नीचे बताइए कि कौन सा फाइनेंशियल थंब रूल आप इस्तेमाल करेंगे अपने personal finance में इमीडिएटली, जो अप्लाई करते ही आप देखेंगे कि ज़बरदस्त फ़ायदा आपका हुआ है। दोस्तों, अगर आपको आज का एक कंटेंट शेयर करने लायक लग रहा है तो please do not shy from sharing, right. लोगों की मदद कीजिए, बिकॉज यही मेरा मिशन है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फाइनेंशियली लिटरेट बनाऊं, सो दैट हमारे भारत देश में कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं रहे, कोई भी हमारे भारत देश का ऐसा नागरिक नागरिक नहीं रहे जो personal finance में पीछे है, वो आगे जा सकता है by just you know following certain thumb rules. So बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आज ये वीडियो देखने के लिए आपने समय निकाला, राइट। बहुत जल्दी आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care and thank you so much. This is Dhiraj signing out from Hegde Investment Academy. जय हिंद।